ऑन। जय हिंद। आज के लेक्चर में होगा propagation of error. Propagation of error मतलब क्या है? Whenever we are adding quantities, subtracting quantities या डिवाइडिंग द क्वांटिटीज, ठीक है। लेट्स से कि मेरे पास एक स्केल है, दिस इज स्केल। स्केल क्यों लेना, एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। ये कोई मेरे पास छोटा सा रॉड है, राइट, प्लस एक दूसरा रॉड मेरे पास है, ठीक है। इसकी लेंथ है लेट से मान लो four plus minus zero point three. अब ये प्लस माइनस क्या लिखा वो भी बताता हूँ। और ये जो दूसरा रॉड है उसकी लेंथ है, अ, three plus minus, zero point two मानते हैं कि ये, इन दोनों को मैं जब ऐड कर रहा हूँ, इन दोनों को मैं ऐड कर रहा हूँ, ये लेंथ के साथ ये लेंथ मैं ऐड कर रहा हूँ, तो जो आंसर मेरा आएगा, जो मेरा आंसर यहाँ पे आएगा उसको कैसे टैकल करेंगे, ये चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे। या अगर इसमें से ये रीडिंग में सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ, मतलब ये स्केल में से इतना पोर्शन मैं यहाँ पे रख के सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ, तो मेरा आंसर क्या आएगा। अगर हम सब्ट्रैक्ट भी करते हैं, सब्ट्रैक्शन भी करते हैं, तो मेरा आंसर क्या आएगा, ठीक है। उसके पहले हमें जानना पड़ेगा कि ये क्या लिखा है सर आपने, प्लस माइनस ज़ीरो पॉइंट थ्री क्या लिखा है और ये प्लस माइनस ज़ीरो पॉइंट टू आपने क्या लिखा है, ठीक है। तो उसको समझने के लिए हम इसको वेरिएबल फॉर्म में ऐसा लिखते हैं कि लेट से कि कोई क्वांटिटी है एक्स, ठीक है, वो दो क्वांटिटी का एडिशन है, मतलब ए प्लस बी, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि यहाँ पे ए क्या होगा फोर और बी क्या होगा थ्री, ठीक है। मतलब ये जो रीडिंग है, मतलब ये जो लेंथ है वो है फोर, अ, मीटर ले लेते हैं, सेंटीमीटर या सेंटीमीटर मानते हैं कि जो यूनिट हम फॉलो कर रहे हैं सेंटीमीटर है, ठीक है। इसकी एक्चुअल वैल्यू कितनी आनी चाहिए, फोर, लेंथ कितनी आनी चाहिए फोर सेंटीमीटर। इसको मैंने मेजर किया, इसकी लेंथ कितनी आनी चाहिए थ्री। लेकिन ये जो लिखा है ये क्या है, इसके अंदर एरर है। ये what is this, this is error. Zero point two क्या है इसके अंदर एरर। मतलब सर, मतलब कोई इंसान इसको मेजर कर रहा है, ठीक है, तो इसका वेरिएशन जो आ रहा है मेजरमेंट करने के बाद, इसके अंदर वेरिएशन कितना आ रहा है, अब ये समझते हैं four plus minus zero point three, इसका मीनिंग क्या है, मतलब कि हमने रीडिंग ली तो इसके अंदर वेरिएशन कितना आ रहा है, ठीक है। मैक्सिमम वेरिएशन ये लेंथ जब हम मेजर करेंगे तो वो कितना आ रहा है, लेट्स से कि फोर के साथ प्लस करके ज़ीरो पॉइंट थ्री करते हैं तो फोर पॉइंट ज़ीरो थ्री ये आंसर आ रहा है। और मिनिमम एरर कितना आ सकता है, मतलब मिनिमम वैल्यू कितनी मेजर हो सकती है, फोर माइनस ज़ीरो पॉइंट थ्री कितना आएगा बेटा, four minus zero point three, three point seven, ठीक है। अच्छा, तो ये जो लिखा है ये क्या होगा, ये इसका एरर, मतलब ये मेजरमेंट में गलती होने के चांसेस मैक्सिमम कितने हैं, zero point three, zero point three centimetre. मतलब मैं फोर से कम भी रीडिंग मेजर कर ले सकता, ले सकता हूँ, या फोर से थोड़ी ज़्यादा हो सकती है रीडिंग मेजरमेंट में, सो मैक्सिमम कितनी मेजरमेंट हो सकती है? 4.03, और कम से कम इसकी रीडिंग कितनी मैं मेजर कर रहा हूँ? 3.7। मतलब इसके अंदर जो गलती हो रही है, एग्जैक्टली आंसर तो 4 सेंटीमीटर आना चाहिए, ठीक है, लेकिन बाय एनी मिस्टेक या बाय एनी एरर या जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट हम यूज कर रहे हैं उसके कारण इसके अंदर वेरिएशन आ रहा है मेजरमेंट में, और वो वेरिएशन कितना आ रहा है वो ये प्लस माइनस के बाद वाली टर्म हमें बताती है कि इसके अंदर इतना वेरिएशन आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि इसकी रीडिंग इसके बीच में मेजर की गई है या इसके अंदर इतने रेंज के बीच में इसकी रीडिंग आ रही है अगर हम किसी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के साथ उसको मेजर करते हैं। वो बात क्लियर हो गई? ओके। और जब हम ऐसे दो क्वांटिटीज को जब ऐड करेंगे, इसमें भी कुछ गलती है भाई, इसमें भी कुछ गलती है, एरर है ना, तो जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो एरर का क्या होगा, या इन दोनों को अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो एरर का क्या होगा, उसकी हमें बात करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे एरर इन डेल्टा एक्स, मतलब एक्स क्या है भैया, इन दोनों की एडिशन जब हम करेंगे तो टोटल एरर कितना आया है, it is error. ये क्या है, this is error in addition, error in addition of A and B, वो कितना होगा, तो हम इसको लिखते हैं delta A plus delta B, इसको हम लिखते हैं delta A plus delta B, ठीक है। अब इस एग्जाम्पल में सर बताओ एक्स क्या है, तो देखो यहाँ पे कोई एक ये नंबर लेता हूं मैं, यही एग्जाम्पल को थोड़ा नीचे अगर मैं लिख दूं तो ये क्या होगा, let's say this is A, और ये 0.3 क्या होगा, this is delta A. तो हमने इसको कैसे लिखा, A plus minus delta A. और ये दूसरा नंबर क्या है बेटा, 3 प्लस माइनस 0.2। तो उसमें से 3 क्या होगा, अगर मुझे इसके टर्म में एक्सप्रेस, एक्सप्रेस करना है तो 3 will be B, और उसका जो एरर होगा वो प्लस माइनस करके लिखते हैं, वो कितना होगा, डेल्टा बी। अगर हम इनको ऐड कर देते हैं, इन दोनों को ऐड करेंगे तो एडिशन में तुम कैसा लिखोगे, यही हमारा पर्पज है कि मुझे इन दोनों नंबर को अभी ऐड करना है सर। फिर से एक बार देखते हैं अभी तक क्या चर्चा हुई है। प्रोपोगेशन ऑफ एरर, हमें एरर कैसे बढ़ता है कैसे कम होता है वो देखना है। प्रोपोगेट होना मतलब फैलना, एरर का फैलना। एरर कब फैलेगा, जब हम एडिशन करेंगे, सब्ट्रैक्शन करेंगे, मल्टीप्लिकेशन करेंगे या डिवीजन करेंगे, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। We will first discuss addition and subtraction of quantities. ये कोई एक एग्जांपल हमने लिया, ये कोई स्केल है या बार है जिसका मेजरमेंट आया 4, एक्चुअल में 4 आना चाहिए, लेकिन जब मेजर करोगे तो इसके अंदर जो मैक्सिमम पॉसिबल वेरिएशन है, मैक्सिमम पॉसिबल वेरिएशन या जो एरर है वो हमने प्लस माइनस करके उसके आगे लिखा है। ऐसे क्वेश्चन हमें देखने को मिलेंगे। और दूसरा बार है जिसकी लेंथ है 3 centimetre plus minus 0.2, 3 plus minus 0.2 centimetre, ठीक है। मतलब इसके एक्चुअल रीडिंग आनी चाहिए थी, थी 3, लेकिन इसके अंदर मेजरमेंट में का एरर कितना है 0.2। अगर इन दोनों को ऐड किया जाए ये और ये इसको ऐड किया जाए तो एरर का क्या होगा? क्या एरर ऐड हो जाएगा या एरर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा या एरर उतना ही रहेगा? या ऐड करोगे तो बेटा कैसे करोगे? ठीक है, तो बड़ा सिंपल है, हम उसके आंसर की तरफ बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो इसके अंदर मैं एडिशन कर रहा हूं अभी, सब्ट्रैक्शन को थोड़ा हटा देता हूं। If you add this two together, how you can write? You will write 4, कहाँ गया रे? हाँ, 4 प्लस 3, ठीक है, इनको ऐड कर दिया, जो प्लस माइनस के पहले उनको ऐड कर दिया भाई, 4 प्लस 3। उसके बाद ये जो 0.3 और 0.2 है, तो बीच में क्या करो तुम, प्लस और माइनस लगा दो। बीच में क्या करो, प्लस और माइनस, जैसा लिखा था वैसे प्लस और माइनस लगा दो, और इनकी एडिशन कर दो, 0.3 प्लस 0.5 कितना आएगा, 0.3 प्लस 0.2, 0.5। सो ये आया 0.5। ये हो गई एडिशन, ये हमने की एडिशन। ठीक है, तो इसको थोड़ा आगे इक्वल टू करके लिखेंगे, 4 प्लस 3 कितना होगा, 7 प्लस माइनस 0.5। अभी चर्चा करते हैं इस नंबर के ऊपर। ठीक है, ऐड करने के बाद एरर बढ़ा या कम हुआ? इन दोनों क्वांटिटीज को हमने ऐड किया तो एरर बढ़ा या कम हुआ बेटा?
बढ़ गया।
बढ़ गया सर।
बढ़ गया
मतलब 0.3 से भी ज्यादा है एरर, और ऑब्वियसली 0.2 से भी ज्यादा है जब मैंने इसको ऐड किया। कितना है अभी एरर? 0.5। मतलब इसके अंदर जो एरर है और इसके अंदर जो एरर है और इन दोनों भाई साहब को अगर जोड़ देते तो एरर बढ़ता है। एरर क्या हो रहा है? बढ़ रहा है। समझदारी बात है, समझदारी वाली बात है। ऐड कर रहे हो, सब्ट्रैक्ट करेंगे तब क्या होगा सर? वो समझाने के बाद वापस इसके पास आते हैं। ठीक है, ये तो हो गया एडिशन का। ठीक है, तो इसको अगर थोड़ा इसके नीचे ही लिखते हैं सिस्टमेटिकली बेटा, तो हम अच्छे से रिप्रेजेंट कर पाएंगे। इसको भी थोड़ा हम छोटा कर देते हैं। So we will write it here, that was concept. ठीक है, ये क्या लिखा है सर आपने? X is equals to A plus B। इसको वेरिएबल के फॉर्म में लिखने की मैंने कोशिश की है। X क्या होगा? X is nothing but 7। ठीक है, what is delta x? Delta x is 0.5, right? Delta A क्या था? Delta A is 0.3। Delta B क्या था? 0.2। तो मैं एरर पूछा तो एरर कितना आया? 0.5। एडिशन जबकि मैंने इन दोनों नंबर की तो मैं एरर कितना मिला? 0.5। ठीक है, कोई रॉकेट साइंस तो था ही नहीं। अगर हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, ठीक है, सब्ट्रैक्ट इसके नीचे ही लिखता हूँ, कोई इतना बड़ा नंबर तो है ही नहीं मेरे पास।
ये था एग्जाम्पल, ये था explanation of concept, explanation of concept के कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और सबसे पहले हमने क्या लिया है, ये एडिशन, दूसरा कलर से बता देता हूँ यहाँ में। ये क्या कर रहे थे हम यहाँ पे, एडिशन कर रहे थे, ठीक है। अभी देखते हैं सब्ट्रैक्शन, अगर इन सेम, सेम क्वेश्चन को अगर हम सब्ट्रैक्ट कर देते सब्ट्रैक्शन तो क्या आएगा, ठीक है। वही स्केल है, वही क्वेश्चन है, बस इस बार हम इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो मैं पहले कॉपी कर लूँ इसको, ये यहाँ पे लिया, इस बार मैं इसको सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ, सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो आंसर में कैसे लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, इसको सब्ट्रैक्ट करना है ना मुझे, तो मैं लिखूंगा फोर माइनस थ्री, ठीक है। देखना अभी प्लस माइनस, ठीक है। हमें क्या लगेगा सर, zero point three minus zero point two कर दो, नहीं, यहाँ पे करेंगे हम zero point three plus zero point two, ठीक है। तो पहले मैं आंसर लिख लूँ फिर बताओ कि क्या हुआ यहाँ पे। फोर माइनस थ्री कितना आएगा, one, so one plus minus point three plus point two is point five, this is the answer. तो यहाँ पे भी मुझे पॉइंट फाइव मिला, यहाँ पे भी पॉइंट फाइव मिला। सर आपने यहाँ पे ऐड क्यों किया? सो एक नीचे हम नोट लिख लेंगे, एक नीचे हम नोट लिखते हैं, that will explain why हमने प्लस किया है, ठीक है। यहाँ पे हम नीचे नोट लिखते हैं, what is that note? देखो, error is always additive, additive का स्पेलिंग मतलब एरर हमेशा ऐड होता है, चाहे हम सब्ट्रैक्ट करें क्वांटिटीज को, चाहे हम ऐड करें, एरर हमेशा क्या होगा, error is always additive for addition as well as subtraction. जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे बेटा क्वांटिटीज को, तब जो ये एरर होगा, मतलब ये प्लस माइनस के बाद जो लिखा होगा उसको ऐड ही करना है, चाहे हम एडिशन करें या चाहे हम सब्ट्रैक्शन करें। हाँ, ये जो उसकी ट्रू वैल्यू है that is four और थ्री, अगर एडिशन है तो उसको ऐड करो, अगर सब्ट्रैक्शन है तो प्लस माइनस के पहले जो ट्रू वैल्यू है उसको सब्ट्रैक्ट करो, लेकिन जो एरर वाला पोर्शन है it is always additive, ठीक है। गलती तो गलती होती है, ऐड करो या सब्ट्रैक्ट करो, गलती तो बढ़ेगी। Error is propagative, error is additive, ठीक है। एरर बढ़ेगा, चाहे तुम क्वांटिटीज को ऐड करो चाहे तुम क्वांटिटीज को सब्ट्रैक्ट करो, एरर बढ़ेगा, ठीक है। कॉमन सेंस क्या कहता है कि सर आप डि-, इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो एरर कम होगा। एरर क्यों होगा? एरर इसके अंदर भी है, इसके अंदर भी गलती है, चाहे तुम ऐड करो चाहे सब्ट्रैक्ट करो, एरर will be added, ठीक है, तो ये हमने याद रखा। तो एडिशन सब्ट्रैक्शन में कोई दिक्कत नहीं है, कोई एग्जाम्पल कवर कर लेते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे। लेट्स do example, ये बहुत कॉमन सा एग्जाम्पल है रेजिस्टेंस का, ठीक है। For a given, for a given resistances in series combination, in series combination, for a given resistance in series combination along with their values, along with their values, find the equivalent resistance, find the equivalent resistance, ठीक है। मतलब ये हमारे बचपन का क्वेश्चन है भाई, दो रेजिस्टेंस दिए हैं, तीन ले लेते, चलो दो क्या है, तीन ले लेते, तीन रेजिस्टेंसेस है मेरे पास, ठीक है, R one, R two, R three. ये कैसे कॉम्बिनेशन में है, सीरीज में, इसको बैटरी लगाई होगी ऐसी या नहीं भी लगाई होगी तो भी दिख रहा है ये सीरीज कॉम्बिनेशन में है। इसका हमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना है। क्या होता है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस का फॉर्मूला सीरीज में? इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस का फॉर्मूला सीरीज में एनीवन?
R one plus R two plus R three.
इसकी एडिशन कर देते हैं, R one plus R two plus R three. Class ten में पढ़ा था ना, करंट इलेक्ट्रिसिटी टॉपिक था हमें। और पैरेलल में रहा तो one upon R one plus one upon R two plus one upon R three is equals to one upon R equivalent, ठीक है। तो ये बेसिक फॉर्मूला हमें पता है। इसकी वैल्यूज बेटा कुछ गिवन है, two three plus minus zero point one ohm, इसकी वैल्यू दी है four plus minus zero point four ohm, इसकी वैल्यू दी है five plus minus zero point three ohm, ठीक है। तो उसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पूछा, इससे, अ, आसान सवाल कोई हो ही नहीं सकता एडिशन सब्ट्रैक्शन के ऊपर, ठीक है। तो हम आर इक्विवेलेंट निकालेंगे, हम सॉल्यूशन करने जा रहे हैं अभी। कलर मुझे ये चाहिए, ये कर दिया समाप्त। So, solution R equivalent is equals to क्या होगा, R one plus R two plus R three. Formula तो वही लगेगा। ऐड करेंगे तो कैसे ऐड करेंगे, सीधा सीधा एडिशन है ना, एडिशन रहे या सब्ट्रैक्शन रहे, हमें क्या करना है, एरर को ऐड ही करना है। और ये क्या है, इनको भी ऐड कर देते हैं। तो कैसे लिखोगे, three plus four plus five plus और minus zero point one plus zero point four plus zero point three. क्या तो भी था इसके अंदर, four plus five nine, nine plus three twelve, so twelve plus minus ये कितना है, चार पाँच छः सात आठ, zero point eight ohm. This is the answer, ठीक है। इतना लल्लू क्वेश्चन बनता है इसके ऊपर, ठीक है। तो इससे क्या पता चला, इसके अंदर कुछ एरर है, इसके अंदर कुछ एरर है, इसके अंदर कुछ एरर है रेजिस्टेंस के मेजरमेंट में, और जब इनका कॉम्बिनेशन लेंगे तो एरर प्रोपोगेट हो गया, एरर बढ़ गया। कितना आया कॉम्बिनेशन का एरर, 0.8।
ठीक है, तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू अगर एक्चुअल में देखा जाए कितनी आनी चाहिए, 12 आनी चाहिए। लेकिन जब 12 आंसर कब आएगा बेटा, जब ये एक्यूरेट 3 हो, जब ये एक्यूरेट 4 हो, जब ये एक्यूरेट वैल्यू 5 हो। लेकिन एक्चुअल में, एक्चुअल प्रैक्टिस में कुछ ना कुछ एरर होता ही होता है। बाय मीन्स कि ये गर्म हो जाएगा, एक्सपांशन हो जाएगा, थर्मल एक्सपांशन हो जाएगा, करंट के अंदर थोड़ा वेरिएशन हो जाएगा, तो प्रिसाइज एक्यूरेट रीडिंग नहीं आती है। तब क्या करेंगे, तब हम एरर को कैसे डील करेंगे, तब की बात चल रही है। लेट्स से इसके अंदर एरर आया 0.1, इसका मतलब क्या है फिर से समझा रहा हूँ, मतलब इसकी वैल्यू एग्जैक्ट नहीं आएगी। कभी तुम मेजर करोगे तो उसकी वैल्यू किसके बीच में तुम्हें देखने को मिलेगी, 2.9 से लेकर इसकी वैल्यू होगी 3.1 के बीच में। कोई भी वैल्यू हो सकती है, कोई भी वैल्यू हो सकती है, 2.9 भी हो सकती है, 3 हो सकती है, 3.01 हो सकती है, 3.1 हो सकती है। ये दर्शाता है ये कि इसके अंदर वैल्यूज में कितना वेरिएशन आएगा। ये वैल्यूज में कितना वेरिएशन आएगा अगर वो देख लेते हैं तो इसकी रीडिंग मिनिमम कितनी दिखाएगा ये 3.6 से लेकर, मतलब 4 माइनस 0.4 करोगे तो 3.6 मिलेगा, 4 प्लस 0.4 करोगे तो 4.4 ओहम, इसके बीच में इसकी वैल्यू लाई करती है। ठीक है, अगर कोई टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर एग्जैक्टली 4 मिलता है आंसर तो बहुत बढ़िया, नहीं मिलता है तो हमें इस टॉलरेंस के हिसाब से लिखना पड़ता है। कई बार इसको हम टॉलरेंस बोलते हैं कि इसका वेरिएशन जो हो रहा है वो किसके बीच में होगा। ठीक है, ऑल राइट। और जब ये वैल्यू लिखते हैं ना हम 0.1, वो मैक्सिमम एरर लिखते हैं, right. What we write it here 0.1 is maximum error. ठीक है, इसका मतलब क्या है, इससे इसके एग्जांपल से बता दो। 4 प्लस 0.4 मतलब इसके अंदर गलती होने की गुंजाइश कितनी है, 0.4 ओहम की। और हमेशा 0.4 ओहम की ही एरर दिखाए ऐसा जरूरी है क्या? नहीं। इसके अंदर कभी एरर 0.1 हो भी सकता है, 0.2 का भी ओहम का एरर दिखा सकता है, ये 0.3 ओहम का भी एरर दिखा सकता है। मैक्सिमम कितना एरर दिखा सकता है ये 0.4, या मैक्सिमम एरर कितना आता है ये वैल्यू के अंदर 0.4। तो वही बस यहाँ पे हम दिखाएँगे। इसका मतलब क्या होगा कि इसके अंदर वेरिएशन 0.1 भी हो सकता है, 0.2 हो सकता है, 0.3 हो सकता है, मतलब ये वैल्यू इतने रेंज के अंदर हो सकती है। ठीक है, तो जितना हो सके उतना मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया है कि इसके अंदर क्या-क्या हो सकता है। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं, अभी एडिशन सब्ट्रैक्शन के बाहर आते हैं और देखते हैं मल्टीप्लिकेशन।
सर।
यस बोलो, मयूर बोल रहा है कुछ? हाँ, जो कोई बोल रहा है बताओ। कोई क्वांटिटी हमारे पास x है, ठीक है, x is equals to A into B, ठीक है, मतलब एरिया फाइंड आउट कर रहे हैं। For example we are finding out the area, area of, uh, rectangle, Let's say area of rectangle हम फाइंड आउट कर रहे हैं, ठीक है। उसकी ये जो लेंथ है three point, uh, three plus minus zero point four है और उसकी जो ब्रेड्थ है वो है two plus minus zero point one, ठीक है। तो इसका एरिया जब हम निकालेंगे, ये उसकी लेंथ हो गई और ये उसकी ब्रेड्थ हो गई, राइट। तो एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, बराबर है। जनरली हम अभी तक क्वेश्चन कैसे देखे हैं कि लेंथ है थ्री सेंटीमीटर, इसका कोई यूनिट मान ले, चलो भाई सेंटीमीटर मान लेते, इसका कोई यूनिट है सेंटीमीटर। थ्री इंटू टू कर देते थे हम, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा एरिया ऑफ रेक्टेंगल हो गया। लेकिन इन टर्म्स ऑफ एरर, अगर उसके साथ कुछ एरर आता है तो उसको कैसे डील करेंगे? अगर इनको ऐड करना होता तो हमने सीधा सीधा अभी देखा है कि थ्री प्लस टू कर दो भाई यहाँ पे और प्लस माइनस करके zero point one plus, uh, zero point one plus zero point four कर दो, आंसर आ जाए। लेकिन हमें बेटा यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहे हैं ना, हम एल इंटू बी कर रहे हैं, तब इसके एरर को कैसे लिखेंगे हम? थ्री इंटू टू तो चलो हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स है। क्या इस एरर को भी मल्टीप्लाई करोगे या कुछ उसका दूसरा तरीका होगा इसको सॉल्व करने का? तो इसका आंसर इसका दूसरा तरीका होता है। कैसे सॉल्व करते हैं देखो अभी, ठीक है। So let delta x be the error in multiplication, multiplication, ठीक है। तो इसका स्टेप होती है, कुछ स्टेप मैं बता रहा हूँ, स्टेप, स्टेप्स टू सॉल्व, ठीक है। क्या करना, x है हमारे पास, x is equals to A into B, x मतलब area of rectangle, A into B मतलब यहाँ पे जो एल इंटू बी लिया है, ठीक है। अच्छा, तो क्या करते हैं हम, इसके अंदर हम रिलेटिव एरर निकालते हैं, डेल्टा एक्स अपॉन एक्स करना यहाँ पे, ठीक है, is equals to delta A upon A, multiplication है ना बेटा बीच में, तो हम यहाँ पे लिखते हैं plus delta B upon B, ठीक है। तो ये फॉर्मूला एज अ फॉर्मूला हम देखेंगे, समझाऊँगा मैं, कोई चिंता की बात नहीं है, बहुत ईजी है ये। हमने ये फॉर्मूला निकाला, ठीक है, delta x upon x is equals to delta A upon A plus delta B upon B. हमें क्या निकालना था, हमें एरर निकालना था कि जब हम एरिया ऑफ रेक्टेंगल मेजर करेंगे बेटा तो एरिया में कितना, एरिया में कितना एरर होगा। तो मैंने कहा कि इस फॉर्मूला से हम आंसर निकाल सकते हैं। ये आया कहाँ से फॉर्मूला, उसकी ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं, मैं शॉर्टकट से इसको बताऊंगा, ठीक है। हमें गिवन था x is equals to A into B, A मतलब क्या है, लेंथ थ्री, और ये डेल्टा ए क्या होगा, मतलब ज़ीरो पॉइंट फोर होगा। अगर बी है, बी होगा टू, तो डेल्टा बी क्या होगा, ज़ीरो पॉइंट वन, ठीक है। एक्स क्या है, x is nothing but area of rectangle, तो डेल्टा एक्स क्या होगा, एरिया ऑफ रेक्टेंगल में टोटल एरर कितना है। तो यहाँ से आसानी से निकल सकता है delta x is equals to delta A upon A plus delta B upon B into x कर देंगे तो हमें डेल्टा एक्स का आंसर मिल जाएगा। लेकिन जब हम याद रखते हैं ना तो उसको इस फॉर्म में याद रखते हैं, ठीक है। इसको क्लैरिटी देने के लिए हम एक क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे गिवन है क्वेश्चन, ठीक है,
सर।
हाँ
सर, अब आपने पहले बताया कि सीरीज सीरीज रेजिस्टेंस में एडिशन कर सकते हैं, इसमें मल्टी तो ये मल्टीप्लिकेशन, तो अगर पैरेलल रेजिस्टेंस होगा तो वो वैसा वाले सम्स कैसे करेंगे?
हम्म। बनेगा ना उसके ऊपर, क्योंकि वो डिवीजन का करना पड़ेगा, इसलिए मैंने पैरेलल का नहीं लिया है। जब मैं डिवीजन का करवाऊँगा तो पैरेलल का भी बन जाएगा क्वेश्चन, ठीक है, चिंता ना करें उसकी, ठीक।
अच्छा ठीक है।
तो हम अभी आगे बढ़ते हैं, ये क्या फंडा है, कैसे सॉल्व करना है वो देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसको क्वेश्चन बना लूँ क्या, ये जो एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिया है उसको एज ए क्वेश्चन बना लेते हैं और दो तीन क्वेश्चन इसके ऊपर करेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन ऐसा है, find error in area of rectangle. अगर ऐसे सिचुएशन है कि बताओ भैया एरिया ऑफ रेक्टेंगल में कितना एरर आएगा, लेंथ में कितना एरर है 0.4 मैक्सिमम, और ब्रेड्थ में कितना एरर है 0.1, ठीक है। तो हमें फॉर्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। अगर यहाँ पे स्पीयर दे देंगे और तुम्हें स्पीयर का फॉर्मूला ही नहीं पता, स्पीयर का एरिया कितना होता है, सरफेस एरिया कितना होगा, या सर्कल का, अ, एरिया सरफेस एरिया कितना होता है, अगर उसका फॉर्मूला नहीं पता तो मतलब नहीं क्वेश्चन करने में, ठीक है। तो पहली बे-, बेसिक चीज़, ये रेक्टेंगल का क्या फॉर्मूला है, स्क्वायर का क्या है, उतना तो याद होना ही चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या गिवन है, हमें एरिया दिया है, एरिया कितना गिवन है भाई, एल इंटू बी, ठीक है। ये फॉर्मूला क्या कहता है, जब मल्टीप्लिकेशन आए तो इस प्रकार का लिखो भाई, लिख लेते हैं पहले। तो ए है तो इसको लिखो delta A upon A is equals to delta L upon L, multiplication का साइन है फिर भी प्लस लिखना है, ये भी बताया मैंने अभी, plus delta B upon B, ठीक है। हमें क्या निकालना है, error in area of rectangle. Error मतलब क्या, डेल्टा ए का आंसर हमें निकालना है, बराबर है, ठीक है। कोई मुझे बताएगा ए कितना है यहाँ पे, how much is A, A is nothing but वो एरर का छोड़ के जो है थ्री इंटू टू करेंगे ना, ए कितना है थ्री इंटू टू कितना होगा सिक्स, सो मैंने नीचे लिखा six is equals to delta L कितना है, कोई बता सकता है यहाँ से डेल्टा एल कितना है, how much is delta L बेटा,
0.4.
0.4। ये प्लस माइनस के बाद जो होता है वो डेल्टा मतलब एरर डेल्टा एल से दिखाएँगे हम, ब्रेड्थ में एरर डेल्टा बी से दिखाएँगे और वो कितना होगा 0.1। सो 0.1 is delta B, 0.4 is delta L, बराबर। तो वो लिख लेते हैं कितना आएगा ये, ये लिखा मैंने 0.4 और एल कितना है जो प्लस माइनस के पहले है 3, वो लिख दिया मैंने 0.4 डिवाइडेड बाय 3 प्लस डेल्टा बी कितना है 0.1, तो लिख लिया यहाँ पे 0.1 डिवाइडेड बाय बी कितना है, how much is B, B मतलब ये प्लस माइनस के पहले जो है वो कितना है 2, लिख दिया, ठीक है। सो सॉल्व करते हैं इसे, ये कितना हो जाएगा delta A is equals to, मैं न्यूमेरिकल वैल्यू तुम्हारे ऊपर छोड़ देता हूँ, तुम लोग सॉल्व करके मुझे बताओ। ये आएगा point four divided by three plus point one divided by two into six, ठीक है। ये सॉल्व करके बताओ मुझे कितना आ रहा है। यस, सो हमने इसका आंसर लिया इसको सॉल्व जब हमने किया विथ, uh, अप्रॉक्स सिग्निफिकेंट फिगर, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में कहीं मेंशन नहीं था कि 2 सिग्निफिकेंट डिजिट तक लेना है या 3 सिग्निफिकेंट डिजिट तक लेना है। So we rounded off to consider as 2 significant figure. So answer आया हमारा 0.9। So 0.9 is the error in measurement of area of rectangle if the length has this much and breadth has this much values. ठीक है, ओके। तो और एक क्वेश्चन हमारे पास है, एग्जांपल नंबर 2। क्वेश्चन ऐसा दिया है, द परसेंटेज एरर। क्वेश्चन लिखो मेरे साथ, the percentage error, the percentage error in the measurement of the voltage, voltage is 3% and in the measurement, and in the measurement of the current, of the current is 2%, full stop. और पूछा है the percentage, the percentage error in the measurement of resistance, the percentage error in the measurement of resistance is, यहाँ पे ऑप्शन देता हूँ मैं 3%, ऑप्शन बी दिया है 2%, ऑप्शन सी दिया है 1% एंड ऑप्शन डी दिया है 5%। ठीक है, सुनो इसको, यहाँ पे हमें दिया है परसेंटेज एरर, परसेंटेज में भी निकालना, निकालना होता है और पूछते हैं, यहाँ पे पूछ लिया the percentage error in the measurement of voltage is 3% and measurement of current is 2%। मतलब जब हम वोल्टेज मेजर कर रहे हैं तो 3% का एरर आ रहा है और करंट के मेजरमेंट में 2% का एरर आ रहा है। और वही अगर हम रेजिस्टेंस के अंदर देखते हैं तो कितना एरर आएगा। तो तुम्हें कुछ फॉर्मूला पता है क्या जो वोल्टेज, करंट और रेजिस्टेंस को जोड़े? ऐसा कोई फॉर्मूला पता है?
Sir, Ohm's law, V equals to I.
Ohm's Law, right, तो हमने पढ़ा है।
V is equals to IR.
So V is equals to I R, ये फॉर्मूला हमें पता है, ठीक है। तो ये 3% क्या दिया है उसको पहले देखते हैं, ठीक है। और परसेंटेज जब मल्टीप्लीकेशन में क्वांटिटीज आती है तो कैसे करते हैं हम? इसको लिखेंगे delta V by V is equals to, इसको लिखेंगे delta I upon I, into नहीं लिखना है, प्लस लिखना है, डेल्टा आर अपॉन आर, ठीक है। इस फॉर्मूला से हमें मिलता है आंसर। अभी ये जो 3% दिया है, what is that 3%? Measurement error in the measurement of voltage is 3%, मतलब ये जो पूरी वैल्यू दी है दैट वैल्यू इज 3%। ये वैल्यू कितनी है? This value is 3%। और मेजरमेंट ऑफ करंट, मतलब error in the measurement of current is 2%, मतलब delta I by I, delta I by I कितना दिए गिवन है यहाँ पे, that is 2%।
ठीक है, ये हमें पूछा है। ओके, हमें क्या निकालना है, डेल्टा आर अपॉन आर। क्या निकालना है हमें, डेल्टा आर अपॉन आर। तो यहाँ से हम इसको इस तरीके से नहीं करेंगे, हम इसको क्या करेंगे, सबसे पहले ये थोड़ा गलत हो जाएगा तरीका, क्योंकि आंसर हमें आर के टर्म में पूछा है ना, आर के टर्म में पूछा है, तो हम इसको क्या करेंगे, पहले फॉर्मूला को ही आर के टर्म में पहले लिखेंगे। R is equals to V upon I. R is equals to क्या लिखेंगे, वी अपॉन आई. जिस क्वांटिटी में एरर पूछा है उसके टर्म में पहले आंसर लेके आओ, मतलब फॉर्मूला लेके आओ। ठीक है, लेके आए हम R is equals to V upon I. ऐसे नहीं करना है, वो भी बता दिया मैंने, हमें आर के टर्म में आंसर चाहिए। ठीक है, अभी ये क्वेश्चन है डिवीजन वाला, यहाँ पे वोल्टेज डिवाइडेड बाय करंट है, तो डिवीजन में भी सेम रूल लगाना है। डिवीजन में भी क्या रूल लगाना है, सेम रूल लगाना है जो हमने मल्टीप्लिकेशन में लगाया है। मतलब क्या सर, देखो यहाँ को, यहाँ पे इसको कैसे लिखेंगे, आर को लिखेंगे delta R by R is equals to V है ऊपर, वी को क्या लिखेंगे हम, delta V upon V. Division है या मल्टीप्लिकेशन है तभी भी बीच में साइन क्या देना है, प्लस देना है, और जो नीचे आई है उसके लिए भी लिखेंगे डेल्टा आई अपॉन आई। ठीक है, मल्टीप्लिकेशन हो चाहे डिवीजन हो, एरर निकालने का तरीका सेम होगा। क्वांटिटी अगर मल्टीप्लिकेशन में है, एरर हम delta V by V is equals to delta I by I plus delta R by R ही करेंगे, या दो क्वांटिटीज डिवीजन में क्यों ना हो, उनका एरर निकालते वक्त वी को हम डेल्टा वी बाय we लिखेंगे और आई को प्लस करके ही लिखना है, माइनस नहीं करना है, प्लस ही करना है। प्लस करके लिखेंगे आई को डेल्टा आई अपॉन आई। ठीक है, ओके। हमें परसेंटेज में पूछा है, परसेंटेज एरर। ठीक है, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे डेल्टा आर बाय आर को 100 से, मतलब बोथ साइड को हम 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो परसेंटेज में हम वैल्यूज पुट कर सकते हैं। सो ये हो गया delta V by V plus delta I upon I into 100। ठीक है, सो ये हो गया परसेंटेज रिलेटिव एरर, या इस क्वांटिटी को दूसरा नाम दे सकते हैं हम, इसको नाम देते हैं ये डेल्टा आर बाय आर, इसको क्या कहोगे बेटा, इसको कहोगे relative error, relative error in resistance. ठीक है, अगर उसी को 100 से मल्टीप्लाई किया जाए तो परसेंटेज एरर, उसको क्या कहेंगे, परसेंटेज एरर। ठीक है, डेल्टा आर बाय आर क्या है, उसको क्या नाम दिया हमने, रिलेटिव एरर, क्योंकि वो क्वेश्चन में वर्डिंग में वैसा आता है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं, पर रिलेटिव एरर कैसे निकाले, अरे डेल्टा आर बाय आर पूछ लिया। परसेंटेज एरर पूछा है मतलब रिलेटिव एरर को ही 100 से मल्टीप्लाई कर दिया, हमें परसेंटेज एरर मिल गया। ठीक है, सिमिलरली ये भी होगा relative error in voltage, this is relative error in current, so this is relative Error in voltage, voltage के रीडिंग में रिलेटिव एरर है, और ये क्या होगा, similarly relative error in current. ये क्या होगा फिर 100 से मल्टीप्लाई करने के बाद this will become percentage error in voltage, this is percentage error in current. ठीक है, ऐसे सॉल्व करते हैं अभी। चलो इसको नेक्स्ट पेज पे लेके जाते हैं, हमें आंसर निकालना है। हमने ये लिया,
सर
उठाया यहाँ से, यस, मुझे पेज ऐड, बोलो, बोलते जाओ, बोलते जाओ, तुम सुन रहा हूँ मैं।
आ, सर आ, मतलब आ, अब अगर डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन दोनों का सेम ही है ना एरर निकालने का, तो फिर हाँ तो फिर फॉर्मूला में फर्क ही थोड़ी आएगा सर।
हम्म, एरर निकालने का तरीका सेम है।
मतलब
फॉर्मूला में कहाँ फर्क, फर्क है? कौन से फॉर्मूला की बात कर रहे हो?
मतलब आंसर आंसर नहीं, मतलब V is equal to I R से करेंगे या R is equal to V I से करेंगे तो सेम ही आएगा ना, तो हमने आर को क्यों मतलब मेन लिया है?
हम्म, ताकि कैलकुलेशन आसान हो। ये तो सिंपल था, V R is equal, V is equal to I R. कभी स्क्वायर आ जाए तो आई स्क्वायर आर टी, अगर करंट के जगह पे हमें एनर्जी पूछा, एनर्जी क्या होती है, हीट जो रिलीज होती है, आई स्क्वायर आर टी, तब दिक्कत हो जाएगी। इसीलिए मैंने कहा है जिस टर्म में पूछा है एरर उसको हम पहले वो फॉर्म में लिख लेंगे। ठीक है, ओके।
अच्छा ठीक है।
यहाँ पे क्या हो जाएगा फिर, वो यहाँ पे लेके जाओगे तो वो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, 1% आंसर गलत आ जाएगा। ठीक है, चलो। So delta R by R into hundred ये निकालना है हमें answer, is equals to delta V by V, ये क्या हो जाएगा, delta V by V into hundred plus delta I by I into hundred. ठीक है, वो परसेंटेज में ऑलरेडी गिवन है हमें। ठीक है, तो ये कितना है भाई, delta V by V percentage में गिवन है, दैट इज 3% लिख दिया, plus delta I by I कितना है 2%, वो यहाँ पे लिख दिया हमने। सो 3% प्लस 2% that is percentage delta R by R into hundred, ये परसेंटेज में आ गया। कितना आया, 3 प्लस 2 5%। So percentage error, this is percentage error in measurement of, measurement of resistance, measurement of resistance. अगर इससे, इसके हिसाब से जाते तो क्या हो जाएगा, ये 2% इधर आ जाएगा, 3% माइनस 2%, आंसर क्या लिख, लिख के आओगे तुम, 1%, वो गलत हो जाएगा। इसके लिए जिसमें एरर पूछा है उसके टर्म में पहले लिख लेंगे हम। ठीक है, और एक क्वेश्चन करता हूँ, क्लैरिटी आ जाएगी। बोलो ये समझ में आया? हाँ तो हाँ बोलो, नहीं तो नहीं बोलो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ।
आया सर।
आया?
हाँ सर।
कोई रिस्पॉन्स नहीं,
हाँ आया आया।
हाँ सर समझा।
बाकी लोग ठीक। तो और एक क्वेश्चन करो फिर। इसका आंसर कौन सा है भाई? ऑप्शन ए, 3%।
सर ऑप्शन डी ना?
थ्री परसेंट आया ना, फाइव परसेंट आया क्या, कितना
डी है सर।
हाँ
आया? हाँ five
Five
five.
percent, okay okay sorry five percent option D.
percent.
और एक क्वेश्चन करते हैं, तो मल्टीप्लिकेशन थोड़ा बैक ट्रेस करते हैं। मल्टीप्लिकेशन में भी हमें क्या करना है, यही फॉर्मूला यूज करना है। डिवीजन के लिए भी यही फॉर्मूला यूज करना है। तो डिवीजन का मैंने सेपरेटली ना लिखते हुए एग्जाम्पल टू के अंदर कवर कर लिया कि डिवीजन का कैसे करना है। डिवीजन के अंदर भी एडिशन ही करना है, मल्टीप्लिकेशन होगा तभी भी बीच में क्या करना है, एडिशन करना है। और लिखते वक्त कैसे लिखना है, delta x upon x, A को लिखेंगे delta A upon A, B को लिखेंगे डेल्टा बी अपॉन बी। और इसको क्या कहते हैं, this is a relative error. Into hundred करने से वो परसेंटेज में उसकी वैल्यू मिलती है। दो चीज़ें हमने यहाँ से समझी। और एक क्वेश्चन करते हैं क्लैरिटी के लिए। यहाँ पे पूछा है the relative error, the relative error in the measurement of the side of a cube, side of a cube is 0.027, full stop. The relative error in the measurement of volume, in the measurement of volume is option A 0.027, option B 0.054, option C 0.081 and option D 0.046। चार ऑप्शन दिए, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन परसेंटेज में पूछा था, यहाँ पे वर्ड क्या यूज किया इन लोगों ने, रिलेटिव एरर, ठीक है, मतलब वही सेम तरीका है। किसका रिलेटिव एरर पूछा है, ध्यान दो यहाँ पे, प्रैक्टिस के लिए मैंने क्वेश्चन रखे हैं तुम लोगों के, उसके ऊपर प्रैक्टिस करना। अभी यहाँ पे देखो क्यूब है, क्यूब कैसे दिखता है, इसको सॉल्व करने जा रहा हूँ। ये क्यूब है, क्यूब का वॉल्यूम हमने मेजर किया है शायद से, relative error in the measurement of side of a cube, मतलब एक जो साइड है, ये साइड है, ये एक साइड है और ये एक साइड है। वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या होता है बेटा,
L into B into H.
Side cube.
L
Side cube.
Side cube side cube.
मान ले साइड तो एल Cube हो जाएगा, ठीक है, साइड क्यूब हो जाएगा, ठीक है। हमें साइड के अंदर कितना एरर है, 0.027। साइड के अंदर कितना एरर है, 0.027। मतलब ये 0.027 क्या दिया है, अगर ये उसकी साइड एल है, ये भी एल होगी, ये भी एल होगी, क्यूब के हर एक साइड इक्वल होती है ना, तो 0.027 क्या है, ये रिलेटिव एरर है। और हाँ, Delta L upon L given है, ठीक है, मतलब साइड के अंदर रिलेटिव एरर कितना है, 0.027।
Delta L upon L.
इसको 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो परसेंटेज में आ जाएगा, मतलब कितना परसेंटेज एरर है साइड के मेजरमेंट में, 2.7%।
2.7।
ठीक है, परसेंटेज में पूछेंगे तो ऐसे खेलेंगे, रिलेटिव में पूछेंगे तो ये ऐसा आ जाएगा। ठीक है, अभी हमें वॉल्यूम के अंदर कितना एरर है वो फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो इसको हम, अ, इसको लिखते हैं V is equals to L cube, V stands for volume, उसका वॉल्यूम कितना है V। ठीक है, हमें आंसर चाहिए डेल्टा V upon V। यहाँ पे सिंपली L होता तो हम लिखते डेल्टा L upon L, बराबर है, लेकिन यहाँ पे उसकी पावर कितने आ गई, 3 आ गई। उसको कैसे टैकल करना है, तो ऐसे सेम क्वेश्चन हमने, अ, एक क्वेश्चन मैंने बताया था कि मैंने तुम्हें बताया था तब कि जब मैं एरर पढ़ाऊंगा तब मैं बता, बताऊंगा डिटेल में। वो कुछ क्वेश्चन था, अभी मुझे वो क्लिक नहीं हो रहा है, वो क्वेश्चन कौन सा लिया। नेवरदलेस बात हम ये कर रहे थे कि इस एल क्यूब को कैसे करेंगे। मुझे बताओ, तुम्हें डिफरेंशिएशन पता है ना, डिफरेंशिएशन एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन क्या होता है, थ्री एक्स स्क्वायर होता है, बराबर है। ठीक है, या शॉर्टकट इसका जान लो, ऐसा डिफरेंशिएशन से उसका ये आंसर आता है, लेकिन कहाँ डिफरेंशिएशन के दो चार स्टेप के अंदर हम उसको डिस्कस करें। तो शॉर्टकट सुनो कैसे करेंगे। ये जो 3 है, 3 को उठा के यहाँ रख दो, 3 को उठा के यहाँ रख दो और लिखो delta L upon L. Simple, as simple as that, कुछ नहीं करना है, बस इसको यहाँ रख देंगे 3 और इसको लिखेंगे डेल्टा एल अपॉन एल। कभी फुर्सत में बताऊंगा सर, आप मुझे बता ही दो सर ये कैसे किया, तो मैंने इसके पीछे एक हिंट भी दे दी है कि इसको डिफरेंशिएशन के तरीके से हम करते हैं। ठीक है, और मैंने वो क्वेश्चन में एक्सप्लेन भी किया था। ठीक है, अभी वो वक्त नहीं है, हम इसको लिखते हैं 3 डेल्टा एल अपॉन एल लिखेंगे। फॉर और प्रैक्टिस के लिए अगर ऐसा आ जाए कभी, आ, कोई क्वांटिटी है, let's say y is equals to a raise to three by two, मुझे लिखना है इसका y के अंदर में एरर कितना है, डेल्टा y बाय y तो लिख लिया, is equals to, इसको कैसे लिखोगे फिर, ये थ्री बाई टू उठा के यहाँ लिखना और इसको लिखोगे delta A upon A, as simple as that. Okay fine, हो गया, आंसर आ गया हमारा। अभी हमें डेल्टा एल बाय एल पता है कितना है, 0.027, तो हो गया answer. Delta V by V that is relative error in volume is nothing but 3 into delta L by L कितना है, 0.027। ठीक है, तो बहुत आसान क्वेश्चंस आते हैं इसके ऊपर और एक क्वेश्चन आता ही है। सो that is zero point कितना आएगा, twenty seven into three eighty one, zero point zero eight one. Percentage में पूछेंगे तो कितना आएगा, 8.1% will be the error in the measurement of volume. देखो साइड में अगर 2.7% का एरर है तो वॉल्यूम में कितना एरर आया, 8.1%। इसका मतलब क्या है, एरर हमेशा बढ़ता ही है। एडिशन में भी एरर बढ़ता है, डिवीजन में भी एरर बढ़ता है, सब्ट्रैक्शन में भी एरर बढ़ता है, मल्टीप्लिकेशन में भी एरर इंक्रीज होता है, ये शो इंडिकेट कर रहा है। तो इसका आंसर 0.01081 मतलब ऑप्शन सी इज करेक्ट।
चलो मुझे और एक क्वेश्चन करके बताओ, मैं और एक क्वेश्चन ले रहा हूँ इसके ऊपर।
सर
हाँ पूछना है कुछ, बोलो।
हाँ सर ये क्वेश्चन में ऐसे भी कर सकते हैं ना, L into L into L, तो तीनों मल्टीप्लिकेशन में, तो delta L upon L plus delta L upon L plus delta L upon L.
हम्म। yes, No worries, कोई बात नहीं, कर सकते हो वैसा। What She is saying कि सर आप ऐसा कर दो ना, वो आप डिवीजन वाला वगैरह छोड़ दो, पेंसिल डिस्चार्ज हो गई, इसको L into L into L लिखो, तो एल को लिखोगे delta A by delta L by L, दूसरे एल को लिखोगे डेल्टा एल बाय एल, तीसरे एल को लिखोगे डेल्टा एल बाय एल, तीनों मल्टीप्लिकेशन में बीच में साइन क्या देने को बोला था सर ने, प्लस, तो वैसे भी three delta L by L आ रहा है।
Okay sir.
Yes you can do that way, ठीक है। मुझे एक मिनट का वक्त दो, बैटरी डिस्चार्ज हो गई है। देखो इन this question क्या पूछा है हमें, the radius of sphere is 2.6 plus minus 0.1 centimetre, the percentage error in its volume. Sphere की रेडियस दी है इस फॉर्म में और हमें एरर पूछा है कि जब उसका वॉल्यूम मेजर करोगे तो कितना आएगा एरर, ठीक है। तो हमें आर गिवन है, आर कितना गिवन है भाई, 2.6 प्लस माइनस 0.1 सेंटीमीटर, ठीक है। और हमें वॉल्यूम के अंदर एरर पूछा है, तो वॉल्यूम ऑफ स्पीयर का फॉर्मूला होता है four by three pi R cube, ठीक है। अब इसके अंदर हमें एरर निकालना है। मुझे बताओ फोर बाई थ्री क्या है, एक नंबर है, नंबर कैसा होता है, कांस्टेंट होता है। पाई की वैल्यू भी कांस्टेंट है 3.14 which is constant. क्या इनके अंदर कभी एरर आ सकता है क्या? नंबर के अंदर कैसे एरर आएगा भाई, जो वैल्यू हम मेजर कर रहे हैं फोर बाई थ्री कभी मेजर करते हैं क्या हम? फोर बाई थ्री तो नंबर है which is constant, pi is a constant. तो जब हम इसको लिखेंगे हमारे डेल्टा we by we के फॉर्म में, तो ये फोर बाई थ्री और पाई को लिखना ही नहीं है, कोई ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि कांस्टेंट टर्म के अंदर कोई एरर आता ही नहीं है। आर क्यूब को सिर्फ देखो भाई, आर क्यूब है तो एरर लिखोगे कैसे, थ्री को इधर लेके आओ, ये डेल्टा आर बाय are कर देंगे, ठीक है, ये रिलेटिव एरर हो गया। लेकिन यहाँ पे परसेंटेज में पूछा है तो इसको मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर देंगे, so delta V by V into hundred ये परसेंटेज में मिलेगा, three into delta R by R into hundred करोगे, ये हमें परसेंटेज में आंसर देगा, बस इतना फर्क है। तो इस क्वेश्चन से क्या सबक मिला हमें कि कोई कांस्टेंट है तो उसको कंसिडर मत करना जब तुम एरर निकालोगे, क्योंकि कांस्टेंट टर्म में एरर नहीं आता। ओके, सो हमें आंसर क्या मिल रहा है, three into delta R by R कितना है, डेल्टा आर कितना है, ये डेल्टा आर है। अभी कैसे Find out करो, Yes this is delta R, ठीक है, 0.1।
Zero point one. Zero point one.
So this is 0.1 divided by R कितना लोगे, 2.6 Into hundred percent, ठीक है।
Two point six.
तो इसका आंसर कौन सा है, option B is correct. Okay, ठीक है, तो ये क्वेश्चन दिया था जहाँ पे चार क्वांटिटीज है ए बी सी डी, इनके अंदर परसेंटेज दिया, एरर दिया था 1 2 3 एंड 4% रिस्पेक्टिवली। मैक्सिमम परसेंटेज एरर पूछा है, या मैक्सिमम वर्ड भी नहीं यूज करते तो उसका मीनिंग वही होता। Percentage, maximum percentage error in the measurement of X, और ये फॉर्मूला गिवन है। तो हमने क्या किया, डेल्टा एक्स बाय एक्स लिखा, परसेंटेज में वैल्यू थी इसलिए 100 से मल्टीप्लाई किया। ए टू द पावर 2 को लिखेंगे 2 into delta A by A, B to the power three by two, B to the power one by two उसको लिखेंगे, प्लस देना है, मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन रहे तो प्लस सिंबल देना है, one by two into delta B by B. Division में है ये दो क्वांटिटीज, फिर भी प्लस लिखेंगे। C raise to one by three का एरर कितना होगा, one by three into delta C by C. D cube मतलब डी में रिलेटिव एरर कितना होगा या परसेंटेज एरर कितना होगा, 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो 3 into delta D by D. Values put कर दो, परसेंटेज में है तो ये वैल्यूज पुट कर दिया हमने, सॉल्व किया 16%, that is option C is correct, option C correct हमें मिला यहाँ से।